नमस्कार दोस्तों, INDIA Alliance के नेता mk stalin की आज हम खोलने वाले हैं बड़ी पोल। एक पत्रकार पर लगा देते हैं एनएसए, लेकिन अपने बेटे, अपनी सरकार में मंत्री और एक सिपाही पर जो करता है तिरंगे का अपमान, उसको यूं ही जाने देते हैं। अब या यूं भी कह सकते हैं कि पीछे से हो सकता है उनको कुछ सम्मानित भी कर दिया हो उन्होंने, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। हमारे साथ सहयोगी आपसे समझेंगे, पत्रकार मनीष कश्यप पर जिस तरह से कार्रवाई की गई जब वो बिहार के मजदूरों की घटना पर, ए, समस्या पर खबरें बना रहे थे, ऐसा लगा जैसे ना जाने कौन सा आतंकवादी हो मनीष कश्यप भाई। लेकिन जब तमिलनाडु के अंदर हमारे तिरंगे का अपमान हो जाता है तब कोई बड़ी कार्रवाई नहीं करते mk stalin. सनातन धर्म पर गालियां दी जाती तब कोई कार्रवाई नहीं होती है।
देखिए अर्पिता, mk stalin जो तमिलनाडु के मुख्यमंत्री हैं, उनकी जो सोच है ना अब सामने आ गई है।
बिल्कुल।
उनकी सोच आ गई है कि सनातन के प्रति वो क्या सोच रखते हैं। अब सनातन तो एक धर्म है, ये धर्मनिरपेक्ष देश में कई धर्म हैं, उसका एक धर्म है सनातन, चलिए आप बोल दिए। अब क्या कर रहे हैं, जो देश, वो देश का जो तिरंगा जिसका प्रतीक है, देश का सम्मान है, जो देश का एक गर्व है, आप उसका अपमान करवा रहे हैं।
हम्म।
आपको इतनी दिक्कत थी तिरंगे से तो आप तिरंगे को बोल देते कि भाई तिरंगा झंडा वहां अलाउ नहीं है स्टेडियम में, दर्शक को बता देते हैं पूरी बात।
हम्म।
अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच मैच हो रहा था वर्ल्ड कप के तहत, उस मैच के दौरान भारतीय दर्शक तिरंगे झंडे को लेकर जा रहे थे। वहां एक पुलिसकर्मी, तमिलनाडु के पुलिस जो बिहार आ जाती है बहुत आसानी से, वह पुलिस वहां एक दर्शक से झंडा छीन लेती है, और एक नहीं कई दर्शकों से झंडा छीन लेती है। और वो दर्शक जो बाद में बताते हैं कि वो दर्-, झंडे को कूड़ेदान में फेंका गया, हालांकि उसकी तस्वीर सामने नहीं आई है, उस पर उतनी ज़्यादा बातें नहीं की जा सकती है, पर तिरंगे झंडे को छीन लेना ये बहुत बड़े अपमान है। आप भारत में हैं और भारत में तिरंगे झंडे को कौन छीन लेगा भाई? हम यहाँ तिरंगा लगा के चले, यहाँ लगा के चले, आप मैच के दौरान देखते हैं लोग यहाँ लगा के चलते हैं, आप कहीं भी ति-, भारत में कैसे अपमान।
गाल में लगाते हैं, कहीं लगाते हैं।
अब मुझे तो लगा कि जब मैं ये खबर को देखा, बस छोटे तरह से देखा था, नोटिफिकेशन आया था, तो मुझे लगा कहीं श्रीलंका या पाकिस्तान में ही इस तरह के कहीं दिक्कत हो रही होगी। मैं उसे खोल के देखा, अरे भाई तमिलनाडु में अब हमारे देश में तिरंगे झंडे का अपमान हो रहा है और वहां के मुख्यमंत्री एक छोटा मोटा कार्रवाई कर रहे हैं पुलिसकर्मी पर।
हम्म।
उस पुलिसकर्मी पर रासुका लगाना चाहिए था।
बिल्कुल।
एक पत्रकार अगर मजदूर के बात को उठाता है, ठीक है, कई ढंग से दूसरे ढंग से उठाया, क्या किया, वायरल वीडियो क्या किया क्या नहीं किया, उसमें नहीं जाना है, पर उठा तो रहा है, कुछ तो घटना घटित हुआ तो है वहां पर।
हम्म।
उस घटना को अगर वो बता रहा है और आप उस पर सीधे रासुका लगा रहे हैं मनीष कश्यप पर, और एक पुलिसकर्मी तिरंगे झंडे का अपमान कर रहा है, उस पर आप सीधे छोटा सा कार्रवाई कर रहे हैं।
मनीष कश्यप पर। हम्म। बस उसको सस्पेंड कर देते।
अरे भाई उस पर रासुका लगाइए, वो राजद्रोही काम किया है।
हम्म। हम्म।
भारत के अंदर में कोई हमसे तिरंगा झंडा ले ले, ये बर्दाश्त की बात है क्या?
हम्म।
आप मुख्यमंत्री हैं, आपके बेटा सनातन धर्म पर जहर उगलता है और आप चुप रहते हैं, देश की जनता चुप रहती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
चलो भाई ये धर्म की बात है या धर्मनिरपेक्ष देश है, चलो धर्म की बातें नहीं करेंगे, पर आपके ये सरकार में एक पुलिसकर्मी, कहा जाता है जो जिसकी सरकार उसकी पुलिस, आपकी पुलिस, और आपकी पुलिस तिरंगे झंडे का अपमान कर रही है और आप शालीनता से बैठे हुए हैं साहब, ऐसे कैसे होगा इस देश में?
हम्म। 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 नहीं तो यही तो इनका दोहरा चरित्र है, इनका यही दोहरा चरित्र।
देखिए ये देखिए दो ही मांग है, दो ही मांग है, एक भारतीय होने के नाते, पत्रकार होने के नाते नहीं, एक भारतीय होने के नाते दो ही मांग है कि एक mk stalin माफी मांगे और उस पुलिसकर्मी पर सीधे रासुका लगाए।
हम्म। हम्म।
अगर आप रासुका नहीं लगाते हैं mk stalin जी, तो आप एक तरह से ग्रसित लोग हैं, आप सनातन विरोधी हैं, आप देश विरोधी हैं।
बिल्कुल जिस तरह से ये कार्रवाई कर रहे हैं, बिल्कुल जिस तरह से इनके एक्शंस हैं वो बताते हैं कि आप जो है डबल स्टैंडर्ड रखते हैं, आप जो है सच और झूठ नहीं देखते हैं, आप अपना वोट बैंक देखते हैं, आप देखते हैं कि आपको फ़ायदा कहाँ मिल रहा है।
क्यों? हाँ।
अब सनातन को गाली देने से आपके बेटे को लगता है कि आप लोगों का वोट बैंक मजबूत होगा तो ऐसे बहुत कार्यक्रम करवा देते हैं। अब जो भी घटना होती है अगर उसमें आप बड़ी कोई कार्रवाई करते, आप माफ़ी भी मांगते, तो एक लोगों को भी लगता कि
देखिए एम के stalin, mk stalin को कहना चाहिए था कि देशवासियों से अपील करना चाहिए था, मतलब देशवासियों के सामने आना चाहिए था, कई माध्यम है आने का, सोशल मीडिया है, मीडिया है, अखबार है, उसमें आप बोलना चाहिए था उनको कि मेरे पुलिसकर्मी के द्वारा इस तरह की घटना की गई है, उसके लिए मैं निंदनीय, निंदनीय है और मैं माफी माँगता हूँ।
निंदनीय है।
इससे लगता कि भाई वो पुलिसकर्मी ही किसी चीज़ से ग्रसित है। आप तो यहाँ लग रहा है कि आप पुलिसकर्मी पर रासुका नहीं लगा रहे हैं, आप माफी नहीं मांग रहे हैं, तो पुलिसकर्मी नहीं, आप ही किसी चीज़ से ग्रसित हैं।
बिल्कुल।
और जिस चीज़ से आप ग्रसित हैं तो देश की जनता को आप बताइए, आप इस देश में रहते हैं और इस देश की झंडा का अपमान होगा और आप शांत किससे, आपको नींद किससे आ जाएगा जी?
और सबसे सबसे बड़ सबसे बड़ी बात यह है कि जब इस तरह की कोई भी घटना घटती है, सोचिए मैच के दौरान ये घटना घटी है, वो मैच जो इंटरनेशनल लेवल पर देखा जा रहा है, दुनिया देख रही है इस मैच को और दुनिया ये खबरें भी देख रही है कि देश के अंदर ही कैसे भारत के ही झंडे का कुछ लोग अपमान कर रहे हैं। अच्छा, ये अपमान इसलिए ज़्यादा बड़ा लगता है क्योंकि ये कहीं सड़क चलते किसी व्यक्ति ने नहीं किया है, पढ़े लिखे एक सिपाही ने किया है।
हाँ।
वो सिपाही जो देश की सेवा की शपथ लेता है, अगर ऐसा सिपाही ऐसी हरकत कर देता है तो कोई बच्चे की तरह इस तरह की हरकत तो नहीं करता होगा, ज़रूर उसके दिमाग में कुछ तो बात ऐसी होगी जो सही नहीं होगी। अब वो क्या होगी ये तो सरकार का पता करने की जिम्मेदारी है कि नहीं है, लेकिन वो नहीं करते हैं, ऐसा कुछ नहीं किया जाता है।
अब INDIA Alliance के नेता हैं mk stalin, उसके गठबंधन में है वो, और rahul gandhi उसके मुख्य चेहरा हैं, और rahul gandhi कुछ नहीं बोल रहे हैं।
हम्म।
मणिपुर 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 बहुत बोल रहे हैं, बोलना भी चाहिए, विपक्षी हैं आप, बोलिए, सरकार को घेरिए, पर आपके घर के लोग जब ये कर रहे हैं तो आप क्यों चुप हैं?
हम्म।
वहां तिरंगे का अपमान हुआ, आप क्यों चुप हैं?
आपको बोलना चाहिए। पुलवामा में जो घटना घटित हुई, दुखद घटना, उसकी पूरा जिक्र कर रहे हैं। उस समय के तत्कालीन उपराज्यपाल को अपने घर बुलाकर इंटरव्यू ले रहे हैं।
हम्म।
आप पूछ रहे हैं क्या घटी, घटना घटित हुई, क्या आपसे नरेंद्र मोदी फोन पर बात किए?
हम्म। हम्म। हम्म।
आप कहाँ बात किए साहब?
हम्म।
आप mk stalin से बात किए, तमिलनाडु के मुख्यमंत्री से? साहब वहां क्यों, क्यों आप दिक्कत कर रहे हैं तिरंगे झंडे को ले जाने का?
हम्म।
यह स्थिति रहेगा भारत में। आप बताइए, पहले से आप दिखा रहे हैं कि हम सनातन के विरोधी हैं, हम पत्रकार के विरोधी हैं, आप दिखा रहे हैं कि आप तिरंगे के विरोधी हैं।
हम्म। हम्म।
और इ-, इ-, विरोध इसी तो दिखता है, धीरे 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 धीरे।
बिल्कुल, इन्होंने बिल्कुल, पहले ये पत्रकारों का बायकॉट करते हैं, ये इस तरह के कई बायकॉट बायकॉट जो इनका चल रहा है। अब ये जो तिरंगे को लेकर जो हुआ, इतनी उम्मीद तो की जानी चाहिए थी INDIA Alliance के कई बड़े नेताओं से, mk stalin से, कि एक्स पर, ट्विटर जो पुराना एक्स बन चुका है उस पर कम से कम दो लाइन लिख देते और कम से कम इतना तो लिख देते कि कोई भी देश का नागरिक इस तरह की हरकत ना करे, कोई भी पुलिसकर्मी, किसी भी सरकारी पद पर बैठा व्यक्ति या कोई आम व्यक्ति भी तिरंगे के साथ कोई छेड़छाड़, कोई खिलवाड़ नहीं करे। ऐसी अपील की जा सकती है और करनी भी चाहिए, और तब करनी चाहिए जब आप INDIA Alliance में विपक्ष में बैठे हैं और आपकी ही सरकार में ये हुआ है, आपके स्टेट में ये हुआ है। खैर, हम इतना ज़रूर कहना चाहेंगे कि सिर्फ चुनाव के वक्त ऐसे मुद्दे नहीं उठने चाहिए, बल्कि जब जब ऐसा हो तब तब आवाज़ उठानी चाहिए। कोई भी राजनीतिक दल हो, सत्ता में हो या विपक्ष में हो, आवाज़ ज़रूर उठानी चाहिए ऐसे मसलों पर। खैर, हमने आवाज़ उठाई है, उम्मीद आपसे भी करते हैं। कमेंट बॉक्स में लिखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।